Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में Discuss करेंगे सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor के बारे में कि सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor क्या होता है, उसका यूज हम कहाँ करते हैं, उसका कंस्ट्रक्शन कैसे बना होता है और फाइनली जानेंगे उसका वर्किंग, वो काम कैसे करता है। स्टूडेंट अगर चैनल में नए आए हुए तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि नए नए टॉपिक को हर दिन Discuss करते रहता हूँ डिप्लोमा लेवल का। चलिए स्टूडेंट सबसे पहले समझ लेते हैं क्या कि सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor क्या होता है। लेकिन उससे पहले आपको समझना होगा कि Reciprocating Compressor क्या होता है। मैंने Reciprocating Compressor पर ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, आपको डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा, वहां जरूर जाकर वीडियो को देखिए। उसका ये वीडियो देखिएगा तो ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। फिर फ्री में थोड़ा सा आपको Discuss कर देता हूं कि Reciprocating Compressor किसे कहते हैं। पिस्टन के सहयोग से लो एयर प्रेशर को हाई एयर प्रेशर में कन्वर्ट करना उसे Reciprocating Compressor कहलाता है। तो इसमें हम समझेंगे कि सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor किसे कहते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि it is a type of reciprocating compressor. जो ये सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor होता है वो रेसिप्रोकेटिंग का एक टाइप होता है। इसकी वर्किंग Reciprocating Compressor के जैसे ही होता है। मीन जिस तरह से Reciprocating Compressor work करता है उसी तरह ये भी कुछ वर्क करता है, लेकिन इसमें कुछ कुछ थोड़ी सी बातें आपको ज़्यादा जानने की जरूरी है। जैसे कि यहाँ पर लिखी हुई क्या है कि ये single side movement of piston के हिसाब से काम करता है, इसलिए इसे सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor कहते हैं। मीन्स कहने का मतलब क्या है कि देख सकते हैं आपके सामने जो डायग्राम नजर आ रहा है सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor का डायग्राम, तो इसमें क्या होती है, जो पिस्टन होती है इसकी मूवमेंट से अप एंड डाउन मूवमेंट के सहयोग से जब ये करती है तो वहाँ पे हम लो एयर प्रेशर को हाई एयर प्रेशर में कन्वर्ट करते हैं। जब नीचे को पिस्टन आती है तो एयर को सक करती है, ऊपर करती है तो यहाँ पे एयर को यहाँ पे हाई प्रेशर डिलीवर करती है। लेकिन ये काम कब करती है, ये जब पिस्टन ऊपर से ऊपर से कोई नीचे आएगी और नीचे से ऊपर जाएगी तब जाके ये लो एयर प्रेशर को हाई एयर प्रेशर में कन्वर्ट करेगी। ये क्रैंकशाफ्ट के रोटेशन के piston upward and downward direction में मूवमेंट करता है और लो एयर प्रेशर को हाई एयर प्रेशर में कन्वर्ट करता है। मीन्स कहने का मतलब क्या कि ये बीच में जो लगी हुई क्रैंकशाफ्ट है इसका क्या काम होता है, इसका काम होता है 360 डिग्री में रोटेशन करना। जब 360 डिग्री में रोटेशन करती है तो पिस्टन अप होती है और नीचे डाउन होती है और वहाँ से लो एयर प्रेशर को हाई एयर प्रेशर में निकालती है। तो इसी के सहयोग से हमारा जो पिस्टन है ये अप एंड डाउन मूवमेंट करता है। यहाँ पे जब 180 डिग्री आती है तो पिस्टन ऊपर से नीचे आती है, फिर 180 डिग्री करती है तो पिस्टन नीचे से ऊपर चली जाती है। तो इस तरह से कुछ मूवमेंट करता है हमारा सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor. अगर हम इसकी यूजेस की बात करते हैं कि सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor का यूज कहाँ करते हैं और किस लिए यूज किया जाता है, तो इसका यूज हम लोग लो एयर प्रेशर को हाई एयर प्रेशर में कन्वर्ट करने के लिए यूज करते हैं। चाहे एयर हो सकता है या गैस हो सकता है, केमिकल गैस भी हो सकता है। मीन्स जो गैसियस के फॉर्म में रहता है उसको लो एयर प्रेशर को हाई एयर प्रेशर में कन्वर्ट करता है ये सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor. इसका अधिकतर यूज फैक्ट्रीज में यूज किया जाता है, इंडस्ट्री में यूज किया जाता है। रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor का यूज होता है। तो चलिए इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में समझते हैं, आखिर में कैसे बना होता है।
आपके सामने जो डायग्राम नजर आ रहा है ये सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor का डायग्राम है। तो दोनों डायग्राम एक ही डायग्राम है, बस मैंने आपको सिचुएशन के हिसाब से इसमें दो डायग्राम करके बताई है। पहला मैंने सक्शन बताई है और दूसरा मैं कंप्रेशन बताई है। सक्शन में क्या होती है कि एटमोस्फेयर में एयर होती है उसे सक करती है, और कंप्रेशन में क्या होती है जो अंदर में एयर हो जाती है हमारे जो सिलेंडर में उसे बाहर निकालती है। तो देखिए चलिए इसे शुरू से समझते हैं। तो सबसे पहले क्या होती है, इसकी एक सिलेंड्रिकल आकार की इसकी केसिंग होती है। तो इस चीज़ को सिलेंड्रिकल आकार की केसिंग बोलेंगे। देख सकते हैं बिल्कुल सिलेंड्रिकल आकार में है, दोनों केसिंग एक ही जैसी होती है। उसके बाद क्या होती है, इसमें दो गो पोर्ट बने होते हैं। जो सबसे पहला पोर्ट होती है मेरे का एयर इनलेट पोर्ट, इसे एयर इनलेट पोर्ट बोलेंगे। होती है एयर आउटलेट पोर्ट, इसे बोल सकते हैं या डिलीवर पोर्ट भी बोल सकते हैं। तो इसमें भी इसी को बोलते हैं एयर इनलेट और इसको बोलते हैं एयर आउटलेट पोर्ट। इसके दोनों पोर्ट में वाल्व लगे होते हैं। पहला वाल्व यहाँ पर लगी होती है जिसे हम लोग इनलेट वाल्व कहते हैं, और ये कुछ ओपन डायरेक्शन में दिखा रही है, थोड़ा सा देखते हैं ये प्लेट से ऊपर के, इसी कारण इसे ओपन बोलेंगे। और ये जो वाल्व है ये डिलीवर वाल्व है जो क्लोज है, जो प्लेट में सटी हुई, इसी कारण इसे हम लोग क्लोज बोलेंगे। यहाँ पे ये जो वाल्व है यहाँ पे क्लोज दिखाया जा रहा है इनलेट वाल्व, और जो डिलीवर वाल्व यहाँ पे ओपन दिखाया जा रहा है। हम जो रेड रंग की नज़र आ रही है इस चीज़ को यहाँ पे पिस्टन बोलेंगे। ये पिस्टन होती है, यही मूवमेंट करती है। इसका काम होता है अपवर्ड और डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट करना। इसको क्या होती है, इसके साथ कनेक्ट होती है एक कनेक्टिंग रड, इसको कनेक्टिंग रड बोलेंगे। ये भी इसकी कनेक्टिंग रड है। और कनेक्टिंग रड कनेक्ट होती है हमारे क्रैंक के साथ। एक क्रैंक हमारा है, क्रैंक है, इसको क्रैंक बोलेंगे। मीन्स एक लोहे की आयरन के पीस होती है जो थोड़ी सी भारी होती है, जो यहाँ पे जो मूवमेंट करती है तो काफ़ी हमें गति को बढ़ाने के लिए इस चीज़ का यूज किया जाता है क्रैंक को। इसका क्रैंक है कनेक्ट रहती है क्रैंक शाफ्ट में, तो क्रैंक, इसको क्रैंक शाफ्ट बोलेंगे, इसको भी यहाँ पर क्रैंक शाफ्ट बोलेंगे। और ये पूरे जो सिस्टम होती है उसे क्रैंक केस के सहयोग से यहाँ पर कवर कर दिया जाता है। दोनों में यहाँ सर्कुलर पाथ में नजर आ रही है, इसी को क्रैंक केस बोलेंगे। इसी के अंदर हमारा क्रैंक यहाँ पे मूवमेंट करता है, मीन्स रोटेशन करता है। यहाँ पे जो डॉट डॉट करके मैंने बताई, यहाँ पे टॉप डेड सेंटर है, मीन्स पिस्टन इससे ऊपर नहीं जा सकती है, लास्ट पिस्टन हमारा ऊपर की ओर इतनी ही जाएगी। और इसके नीचे में पिस्टन हमारा यहाँ पे बॉटम डेड सेंटर में जाएगी, मीन्स इससे नीचे हमारा पिस्टन नहीं जा सकती है, पिस्टन यहाँ पर लास्ट में यहीं पे मूवमेंट करेगी डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो चलिए इसका हम वर्किंग समझते हैं कि आखिर में हमारा सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor किस तरह से वर्क करता है। तो सबसे पहले क्या होती है कि ये जो मेरा पिस्टन है ये ऊपर से, ये ऊपर से नीचे की ओर जाएगी। तो ऊपर से नीचे जाएगी तो क्या होगी, एटमॉस्फेयर में जो भी एयर है अंदर की ओर सक करेगी और ये जो वाल्व है क्लोज रहता है ये ओपन हो जाएगी, सक्शन के कारण ओपन हो जाएगी और बाहर में जो भी एयर है उसे अंदर की ओर सक कर लेगी। तो हमारा पिस्टन देख सकते हैं किस तरह से यहाँ आई, और जब पिस्टन यहाँ से आई जो हमारा क्रैंक यहाँ रोटेशन किया 180 डिग्री पे यहाँ पर रोटेशन किया है मेरा क्रैंक यहाँ पे, इसी कारण ये पिस्टन ऊपर से नीचे की ओर आई। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, सक्शन बोलते हैं। मीन्स जो भी एटमॉस्फेयर में एयर है अंदर की ओर सक कर ली और यहाँ पे हमारा एयर यहाँ पर भर गया है। डिलीवर करने के लिए हम यहाँ पर कंप्रेशन करेंगे। मीन्स यहाँ पे जो सिस्टम मैंने दिखाई है दूसरे फिगर में, तो देखिए इसमें क्या होती है, जो जो क्रैंक है मेरा, ये जो क्रैंक है ये 180 डिग्री फिर रोटेशन करेगा।
ताकि 180 डिग्री पे हम यहाँ सक्शन किया है तो फिर 180 डिग्री को रोटेशन करेगा तो यहाँ पे कंप्रेशन करेगा। तो ये 180 डिग्री जैसे यहाँ पे रोटेशन किया हमारा करेंगे तो इसको पिस्टन को नीचे से ऊपर की ओर पुश किया, मीन्स नीचे से ऊपर की ओर हमारा पिस्टन ऊपर गई तो क्या होगी, जो भी अंदर में कंप्रेस एयर था उसे बाहर की ओर यहाँ पे तेजी से निकाल देगा। और ये जो मेरा वाल्व है, ये जो मेरा वाल्व है यहाँ पे क्लोज हो जाएगा, ताकि एयर इसमें जाएगी तो ये वाल्व क्लोज कर देगी, लेकिन ये वाल्व यहाँ पे मेरी ओपन हो जाएगी डिलीवर वाल्व, और यहाँ के सहयोग से हाई प्रेशर हमारा यहाँ पे एयर निकलेगा, मीन्स कंप्रेस एयर यहाँ पे डिलीवर होगी। तो इस तरह से single acting reciprocating compressor यहाँ पे वर्क करता है। मीन्स सक्शन में क्या होती है, जैसे कि क्रैंक मेरा 180 डिग्री यहाँ पर रोटेशन करता है 180 डिग्री पे, तो क्या होती है, ये जो पिस्टन है ऊपर से नीचे की ओर आएगी ऊपर और अंदर में एक सक्शन पैदा करेगी, और सक्शन पैदा होगी तो क्या होगा, एटमॉस्फेयर में जो भी एयर है उसे अंदर की ओर सक करेगी, और ये जो मेरा वाल्व है यहाँ पे ओपन हो जाएगी इनलेट वाल्व, और ये वाल्व पहले से क्लोज रहती है, सक कर ली यहाँ पे एयर मेरा जमा हो गई पूरा कंप्रेस एयर। और सेकंड आती है हमारा कंप्रेशन। कंप्रेशन में क्या करती है, ये जो मेरा क्रैंक है ये 180 डिग्री फिर रोटेशन करती है, तो ये जो मेरा पिस्टन है नीचे से ऊपर की ओर जाएगी, अंदर में जो भी सक्शन एयर है उसे ऊपर की ओर कंप्रेस करेगी, कंप्रेस करके जो भी एयर है, जो ये वाल्व है मेरा डिलीवर वाल्व यहाँ ओपन हो जाएगी, ये वाल्व यहाँ पर क्लोज हो जाएगी, और जो भी एयर यहाँ हाई प्रेशर साथ निकलेगा कंप्रेस एयर। तो इस तरह से single acting reciprocating compressor यहाँ वर्क करता है। मुझे आशा है कि आप सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor के बारे में बढ़िया तरीके से समझ चुके होंगे, कैसे पिस्टन के मूवमेंट के सहयोग से लो एयर प्रेशर को हाई एयर प्रेशर में कन्वर्ट करता है। और पिस्टन हमारा यहाँ एक बार ही मूवमेंट करता है, ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर जाएगी, तो ये मेरी होगी सिंगल एक्टिंग। तो इसी को हम लोग सिंगल एक्टिंग कहते हैं। मीन्स एक बार ही हमारा पिस्टन यहाँ मूवमेंट करते हैं और इसमें एक ही पिस्टन का यूज किया जाता है, इसी कारण इसे सिंगल एक्टिंग Reciprocating Compressor कहा जाता है। तो वीडियो देखने का थैंक यू. चैनल में नहीं आए तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, और टॉपिक समझ आने पर वीडियो को कर दीजिए लाइक। धन्यवाद।